Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर फोर करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। बेटा ये वर्कशीट सेकेंड अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. To know atmosphere. The atmosphere is the thin layer of air that surround the earth. देखो क्या कह रहा है, जो एटमॉस्फेयर क्या है, अर्थ को सराउंड, जैसे कि अगर ये अर्थ है तो इसके चारों तरफ सराउंडिंग एक जो थिन लेयर, एयर की थिन लेयर है, जिसे हम क्या कहते हैं, atmosphere. The gravitational force of the earth hold the atmosphere around it. अब देखो अर्थ के चारों तरफ ये एयर की जो लेयर है क्यों है, क्योंकि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसने क्या कर रखा है, इसको होल्ड कर रखा है। एयर की जो लेयर्स है उसको क्या कर रखा है, होल्ड कर रखा है। It protect us from the harmful rays and scorching heat of the sun and consist a number of gases, dust and water vapor. अब क्या कह रहा है कि जो ये वायु, जो ये एटमॉस्फेयर है बेटा, ये क्या करता है, इसका मेन काम है कि जो सन से सीधी हार्मफुल रेज आ रही हैं, जो हीट आ रही है, उससे अर्थ को प्रोटेक्ट करता है। इसके अलावा ये किससे बना है, एटमॉस्फेयर किससे बना है, number of gases, dust and water vapour से। Learning by doing. We see various incident atmosphere like flying of aeroplanes, flying of birds, twilight of stars, and make a list of such incident and explain the importance of atmosphere. तो बेटा आपको यहाँ पे कुछ ऐसे इंसिडेंट्स बताने हैं जो आप एनवायरनमेंट में देखते हैं, एटमॉस्फेयर में देखते हैं, और इंपॉर्टेंस ऑफ एटमॉस्फेयर की इंपॉर्टेंस बतानी है। तो देखो यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा, इट प्रोटेक्ट अस। देखो क्या हो जाएगा, it protect us from the harmful rays and the scorching heat of the sun. ठीक है, तो ये फर्स्ट आपका जो यहाँ क्वेश्चन है इसका आपका आंसर हो जाएगा। एक बार फिर बताते हैं, the explain the importance of the atmosphere, it protect us from the harmful rays and the scorching heat of the sun. आइए अब आगे देखते हैं क्या दिया गया है बच्चे। Let us know the air in the earth atmosphere is made up approximately 78% nitrogen. तो देखो जो अर्थ में हमने अभी देखा था कि जो एटमॉस्फेयर है वो क्या है, थिन लेयर ऑफ एयर्स की, तो उसके अंदर सबसे 78% सबसे ज़्यादा परसेंट जो है वो है नाइट्रोजन का, एंड 21% है ऑक्सीजन का, और 21% है ऑक्सीजन का। तो बेटा ये आपको बहुत अच्छे से याद करना है कि 79 सबसे जो ज़्यादा गैस है वो कौन सी है, तो वो है नाइट्रोजन। कितना है, 78%, और 21% क्या है, ऑक्सीजन।
Air also as a small amount of the lots of other gases. इसके अलावा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा भी बहुत सारी गैसेस है स्मॉल अमाउंट में, such as carbon dioxide, neon and hydrogen. देखिए आपको ये 5 गैसेस के नाम बहुत अच्छे से याद करने होंगे बेटा। सबसे ज़्यादा अमाउंट में कौन सी गैस है, मेरे साथ आप बोलेंगे बच्चे, नाइट्रोजन। वेरी गुड। कितना परसेंट है नाइट्रोजन? 78%। नाइट्रोजन कितना परसेंट है बेटा? 70। एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन कितना है? 78%। उसके अलावा सेकंड नंबर पे कौन सी गैस है बेटा? ऑक्सीजन। और ऑक्सीजन कितना परसेंट है? 21%। वेरी गुड, आपको ये बच्चे याद करना है, ठीक है। इसके अलावा और कौन कौन सी गैसेस यहाँ अवेलेबल है अर्थ पर, कौन कौन सी गैसेस है बेटा एटमॉस्फेयर में? तो आप लिखेंगे carbon dioxide, neon and hydrogen, but ये बहुत स्मॉल अमाउंट में है। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है, the portion of the earth where life exist is called biosphere. अब बात करते हैं बायोस्फीयर्स। मैं पिछली वर्कशीट में भी बेटा आपको बता चुकी हूँ कि बायोस्फीयर्स क्या है, कि the portion of the earth where life exist is called biosphere. जहां पर भी लाइफ है उसे हम क्या कहते हैं? Biospheres. The biosphere is made of three part of called lithosphere, atmosphere and hydrosphere. तो जो बायोस्फीयर्स है वो थ्री पार्ट से मिलकर बनी है। लिथोस्फीयर, जो भी लैंड एरिया होता है उसे हम क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर। एयर, जो भी एयर एरिया होता है उसे हम क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। और हाइड्रोस्फीयर, जितना भी वाटरी एरिया होता है उसे हम क्या कहते हैं? हाइड्रोस्फीयर्स, ठीक है। तो थ्री पार्ट से मिलकर बनी है और उसे हम क्या कहते हैं? बायोस्फीयर्स। एक बार फिर समझाती हूँ बेटा, जो भी हमारी अर्थ पर लैंड एरिया है, जहाँ पे भी आपको लैंड एरिया दिखाई देता है तो वो क्या होता है? लिथोस्फीयर। और जहाँ पे भी एयर है उसे हम क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। और इसके अलावा जहाँ कहीं पे भी आपको अर्थ पे वाटर नजर आता है तो वो क्या हो जाता है? हाइड्रोस्फीयर्स। तो इन तीनों को मिलाकर कंबाइन किया जाए, थ्री पार्ट्स को मिलाकर कंबाइन किया जाए तो उसे हम क्या कहते हैं? बायोस्फीयर्स। ठीक है स्टूडेंट, तो अब देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर बच्चे। व्हाट इज बायोस्फीयर? तो बेटा आप मुझे बताएंगे व्हाट इज बायोस्फीयर। तो अभी इसका आंसर हमने किया है, ये देखिए ये इसका आंसर पूरा बहुत अच्छे से आंसर दिया गया है। फर्स्ट का answer, the portion of the earth where life exist is called biosphere. The portion is made of three parts called lithosphere, atmosphere and hydrosphere. से पूरा आप पार्ट यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। अब हम करते हैं second question, write the name of 5 layer of the atmosphere. अभी हमने बेटा ये बात करी थी कि यहाँ पे अर्थ है और अर्थ के बाद थिन लेयर्स हैं एयर की, जिसे हमने क्या कहा था? एटमॉस्फेयर। तो कितनी लेयर है, पहले तो आपको ये याद होना चाहिए कि 5 लेयर्स हैं। कितनी लेयर है? 5 लेयर। तो हमें उनके नेम देखने हैं, तो आइए हम करते हैं उनके नेम। तो देखिए बेटा बहुत अच्छे से डायग्राम दिया गया है। तो देखो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं कि ये क्या है आपकी अर्थ, ये क्या है आपकी अर्थ। तो अर्थ के सबसे पहले जो नज़दीक जो एटमॉस्फेयर की लेयर है वो क्या है? ट्रोपोस्फेयर। सबसे नंबर नज़दीक पर कौन सी है? ट्रोपोस्फेयर। सबसे नज़दीक कौन सी है बेटा? ट्रोपोस्फेयर। उसके बाद सेकंड नंबर पे आती है स्ट्रेटोस्फेयर। सेकंड नंबर पे क्या आती है? स्ट्रेटोस्फेयर। नंबर थर्ड पे मीजोस्फेयर, फोर्थ पर थर्मोस्फेयर एंड नंबर फाइव पर एक्सोस्फेयर। बेटा आपको ये जो सीक्वेंस है इसी सीक्वेंस में आपको याद करना है। जैसे कि बेटा ये अर्थ है तो ये चारों तरफ से इसको ऐसे कवर किए रहता है, ठीक है। जैसे मैं बना रही हूँ आपका डायग्राम, इसी तरह से चारों तरह से क्या किए रहता है, इसको कवर किए रहता है। तो अब देखेंगे कि बीच में क्या है, अर्थ है, और अर्थ के सबसे बाहर आपको दिखाई दे रहा है फर्स्ट जो इसको मैं डार्क कर देती हूँ, ये कौन सा एयर है आपका? ट्रोपोस्फेयर। ये कौन सा एयर की लेयर है? ट्रोपोस्फेयर। फर्स्ट तो ये क्वेश्चन याद कीजिए कि एयर की कितनी लेयर है एटमॉस्फेयर में? फाइव लेयर्स। कितनी लेयर है? फाइव लेयर्स है। कौन कौन सी है? सबसे नज़दीक कौन सी है अर्थ के, सबसे पास कौन सी है? ट्रोपोस्फेयर। उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर, नेक्स्ट है मीजोस्फेयर्स और उसके बाद थर्मोस्फेयर्स और सबसे लास्ट एकदम आउटर पे कौन सी है? एक्सोस्फेयर्स। ठीक है स्टूडेंट, तो ये पांच लेयर है, इनके नाम आप बहुत अच्छे से याद करेंगे। और बेटा ये सेकंड क्वेश्चन का आंसर है, आप इसी सीक्वेंस में इसको लिखिएगा और इसी सीक्वेंस में याद कीजिएगा, जिससे कि आगे भी इससे रिलेटेड कई क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये है बेटा आपका सेकंड क्वेश्चन। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। नेक्स्ट देखिए, fill in the blanks. Gases found in the atmosphere are given below, fill the blank and appropriate letters. अच्छा, हमें यहाँ पे कुछ गैसेस दी गई हैं, उन्हें हमें यहाँ पर लिखना है। तो सबसे फर्स्ट पर कौन सी है बेटा, बताइए आप, सोचिए सोचिए, एन आई से क्या बनेगी? नाइट्रोजन। वेरी गुड। सबसे फर्स्ट पर कौन सी है बेटा? नाइट्रोजन। बेटा मैं यहाँ पर लिख देती हूँ क्योंकि यहाँ पे स्पेस में लिखा नहीं जाएगा इसलिए। तो सबसे फर्स्ट कौन सी है? नाइट्रोजन। ठीक है, नंबर सेकंड पे कौन सी है बेटा बताइए? Oxygen. Very good. Number second पे कौन सी है बेटा? ऑक्सीजन। ठीक है, अब नंबर थर्ड पे कौन सी है बेटा, देखिए कौन सी लग रही है आपको? कार्बन डाइऑक्साइड। वेरी गुड बेटा, कौन सी है? कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, देखिए फर्स्ट पे कौन सी है? नाइट्रोजन, सेकंड पे ऑक्सीजन एंड थर्ड पे क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड। अब हम नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट नंबर फाइव पे क्या है बेटा, देखो सोचिए, फाइव पे हमने फाइव गैसेस ही करी थी, तो फाइव पर है नियोन। फाइव पर क्या है? नियोन। और सॉरी फोर नंबर पर बेटा, फोर नंबर पर कौन सी गैस है? नियोन। फोर नंबर पे कौन सी गैस है? नियोन। अब फाइव पर देखो बेटा कौन सी गैस है, एच से कौन सी गैस थी? Hydrogen. Very good. Fifth number पे कौन सी है? हाइड्रोजन। ठीक है स्टूडेंट, तो फाइव गैसेस थी और फाइव गैसेस के नाम आपको यहाँ पे लिखने हैं। और इसके अलावा बच्चे एक बात और बताओ कि नाइट्रोजन कितने परसेंट थी, हमने भी लर्न किया था, कितने परसेंट थी नाइट्रोजन गैस? हाँ जी बताइए बेटा, सोचिए कितने परसेंट थी? सेवेंटी एट परसेंट।
और ऑक्सीजन कितनी थी? 21%। ये आपको याद करना है बेटा। तो बच्चे आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.